नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आपका youth agriculture के एक और नए वीडियो में। गर्मी के सीज़न में बैंगन की खेती हमें कैसे करनी चाहिए, कैसे हमें नर्सरी का प्रबंधन करना चाहिए, किस प्रकार मिट्टी की तैयारी करनी चाहिए और क्यों गर्मी के सीज़न में बैंगन की खेती किसान बंधुओं के लिए ज़्यादा फायदे का सौदा होता है, ज़्यादा इनकम दे जाती है, आज इसी बारे में बात करेंगे। एक्चुअली होता क्या है कि गर्मी के सीज़न में जो बैगन का पैदावार होता है वो कम इसलिए होता है क्योंकि किसान उसकी खेती काफ़ी कम मात्रा में करते हैं। सिर्फ इस वजह से क्योंकि गर्मी के सीज़न में इंसेक्ट का जो प्रभाव होता है, जो कीटों का प्रभाव होता है, वो बैगन में काफ़ी ज़्यादा मात्रा में आते हैं। इसीलिए किसान बंधु इसके डर से काफ़ी कम खेती करते हैं बैगन की। और कम खेती होने की वजह से जो पैदावार होता है और जो डिमांड होती है उसकी जो बीच की खाई होती है वो ज़्यादा होती है। मार्केट में डिमांड ज़्यादा होता है और पैदावार कम निकलता है, इसलिए इसका रेट काफ़ी अच्छा होता है मार्केट में। तो कैसे हम बैंगन की खेती करेंगे, कैसे इस पर कीटों का नियंत्रण पाएंगे, ये सारी जानकारी आज इस वीडियो में हम बात करेंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहें। मैं हूं अनुज और आप देख रहे हैं youth agriculture. किसान साथियों, सबसे पहले तो हमें बैंगन की खेती करने के लिए ज़रूरी है कि मिट्टी का चुनाव अच्छे तरीके से करें, हम उसमें वैरायटी का चुनाव अच्छे तरीके से करें और जो लगाने की विधि है, जो बैगन लगाने की विधि है, उसका चुनाव हम अच्छे तरीके से करें। साथ ही हमें ये भी ध्यान रखना होता है, बैगन एक साल की खेती है, एक साल ये हमारे खेतों में रहता है, इसलिए ज़रूरी है कि हम अपनी मिट्टी में जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके ताकतवर चीज़ें, मिट्टी को जितना ज़्यादा मजबूत बना सके वो काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। सर्वप्रथम तो जिस खेत में हम बैगन की खेती कर रहे हैं वो अगर दोमट मिट्टी हो तो काफ़ी बढ़िया है। अगर आपकी खेत में जान हो तो वो भी अच्छा है, नहीं हो तो आप उसमें ज़्यादा से ज़्यादा वर्मी कंपोस्ट, गोबर, इन सब चीज़ों का प्रयोग करें जिससे हमारी खेत की ताकत बढ़ी रहे। जुताई से पहले आप अपने खेत में सड़ी हुई गोबर का भर भर के प्रयोग करें या फिर वर्मी कंपोस्ट डालें, नीम की खली और रेड़ी की खली अपने खेत में डालें और खेत में डालने के पश्चात दो से तीन गहरी जुताई ज़रूर कर लें। दो से तीन गहरी जुताई करने के पश्चात आप इसमें जो बैगन के पौधे हैं या तो उसकी नर्सरी प्रबंधन पहले से कर लें और नहीं तो आप इसके पौध अपने बगल के किसी अच्छी नर्सरी से भी आप ले सकते हैं। वैरायटी में आप सैंगरो की सात सौ चार ले सकते हैं या फिर नीजू वीडू की भी सात सौ चार जो वैरायटी है वो काफ़ी अच्छी है। लंबी वाली वैरायटी का चुनाव करें, जो लंबा बैगन होता है, सतपुतिया जिसको बोलते हैं, उसकी उसका चुनाव आप गर्मा सीजन में करें और गोल वाली वैरायटी को आप अवॉइड करें क्योंकि जो लंबी वाली वैरायटी होती है उसका पैदावार काफ़ी बढ़िया होता है गर्मा सीजन में। आप पौध लगाने से पहले जो अंतिम जुताई करवाएं, उस जुताई के साथ में आप खेत में एक एकड़ के हिसाब से आप उसमें कम से कम दो बैग डीएपी, दो बैग सिंगल सुपर फास्फेट और इसमें सल्फर का प्रयोग जरूर करें क्योंकि सल्फर एक फंगिसाइड है, ये काफ़ी बढ़िया जड़ में फंगस नियंत्रण का काम करता है, बढ़ावार में भी काफ़ी मदद करता है। उसके साथ में आप क्लोरोपायरीफॉस का प्रयोग जरूर करें। दानेदार क्लोरोपायरीफॉस जो होता है, जो नीचे आजकल फ्यूराडाउन दो नंबर की आ रही है, इसलिए आप उसको अवॉइड करें। क्लोरोपायरीफॉस जो दानेदार होता है वो हमारे जड़ों के जो नीमोटॉड्स होते हैं या फिर अन्य कीड़े होते हैं उसको ख़त्म करने में काफ़ी सहायक होता है।
उसको अपने खेतों में छींटा मार करके और एक रोटर से जुताई करवा लें। उसके पश्चात आप पौध को लगाएं। पौध लगाने के लिए आप पौधे से पौधे की दूरी एक फीट रख सकते हैं। एक रो से दूसरे रो के बीच की दूरी आप पाँच से साढ़े पाँच फीट रखें, क्योंकि अगर ज़रूरत पड़ने पर आप बीच में उसमें रोटर भी चला सकते हैं। अनचाहे घास अगर ज़्यादा हो जाए तो बीच में उसमें रोटर चला करके और उस पर कंट्रोल पाया जा सकता है। जब पौध की जर्म पौध लगा दें आप, उसमें एक से दो दिन सिंचाई दें। इसके पश्चात जब आपकी बैगन थोड़ी बड़ी हो जाए तो इसमें आने शुरू हो जाएंगे कीट, इंसेक्ट्स। सबसे पहले इसमें वाइट फ्लाई आती है। कीटों पे एक और वीडियो मैं डिटेल में बनाऊंगा, लेकिन थोड़ी बहुत शॉर्ट में हम बात कर लेते हैं। सबसे पहले इसमें वाइट फ्लाई आती है। वाइट फ्लाई ही सभी कीटों का जड़ होती है, इसलिए वाइट फ्लाई को ख़त्म जरूर करें। इसके लिए आप एसीटामिप्रिड का प्रयोग कर सकते हैं। अगर आप दवाओं का नाम पूछेंगे तो इसमें आई I L company में या फिर ट्रॉपिकल हो गई, ग्रेस हो गया, इन सारी कंपनियों में अच्छी अच्छी दवाएं आती है, जो रिफ्रेश के नाम से आती है, बादशाह के नाम से आती है, एसीफेट के नाम से आती है। बहुत सारी दवाएं मार्केट में मौजूद है। इमिडाक्लोप्रिड या फिर एसीटामिप्रिड का प्रयोग करके आप इसको, ये जो वाइट फ्लाई होती है, या फिर सिजेंटा की पेगासस का प्रयोग करके आप वाइट फ्लाई को कंट्रोल कर सकते हैं। इसके साथ में स्टिकर स्प्रेडर का प्रयोग जरूर करें, साथ में ज़रूर मिलाएं। अगर नहीं हो तो शैम्पू का भी प्रयोग कर सकते हैं, ये दवा को फैलाने का काम करती है। तो वाइट फ्लाई के पश्चात इसमें जो फल छेदक कीट आते हैं या फिर तना छेदक कीट आते हैं, ये भी हमारे फसल को काफ़ी ज़्यादा डैमेज करते हैं। इसके कंट्रोल के लिए किसान बंधु को इमामेक्टिन बेंजोएट का प्रयोग करना चाहिए। सर्वप्रथम आप इमामेक्टिन बेंजोएट का प्रयोग करें। इसके पश्चात धीरे धीरे जब आपके बैगन बड़े हो जाएं और ये कीट फिर भी इमामेक्टिन बेंजोएट आप डाल भी रहे हैं तो भी अगर ये कीट आ रहे हैं तो आप इसमें स्पाइनोसेट का प्रयोग कर सकते हैं, या फिर बायर की एक फेम जो दवा है, जब कोई दवा प्रभाव में नहीं आती है तो बायर की फेम दवा काफ़ी अच्छा वर्क करती है, वो इन इंसेक्ट को ख़त्म कर देती है। एक्चुअली होता क्या है कि जब हम खेत में दवा डालते हैं तो उस गर्मी में बैगन में उसका प्रभाव मुश्किल से छः से सात दिन ही रहता है, तो हमें छः से सात दिन के पश्चात कंटिन्यू उसमें कीटनाशक का स्प्रे करते रहना चाहिए। ज़्यादा हमें टॉनिक पे ध्यान नहीं देना है, जिसको टॉनिक लोग कहते हैं, एमिनो एसिड हो गया, ह्यूमिक एसिड हो गया, इन सब चीज़ों पे ज़्यादा ध्यान नहीं देनी है। जब ज़रूरत पड़े तभी इसमें ह्यूमिक एसिड या फिर एमिनो एसिड या अन्य किसी मीठी दवाओं, ये एक्चुअली मीठा होता है और इससे कीट ज़्यादा आते हैं, तो इन सब दवाओं का प्रयोग हमें बाद में करनी है। माइक्रो न्यूट्रिएंट आप दे सकते हैं, किसी कीटनाशक के साथ आप माइक्रो न्यूट्रिएंट मिला करके दे दें, लेकिन इन सब दवाओं पे ध्यान ज़्यादा नहीं दें, क्योंकि हमने ऑलरेडी जड़ में इतने सारे खाद दे रखे हैं कि हमारे खेत को भोजन का, पौधों को भोजन की कमी नहीं होगी। जब आपके बैगन में फलन आना शुरू हो जाता है तो उस वक्त एक और काम आपको करनी होती है, वो होती है मिट्टी की चढ़ाई करवानी। मिट्टी चढ़ाते वक्त हमें खेत में कुछ और बेसल डोज जड़ों के आसपास देने होते हैं। तो मिट्टी चढ़ाते वक्त हम अपने खेत में डीएपी जरूर देंगे, उसके साथ में कैल्शियम, एक माइक्रोन्यूट्रिएंट, माइक्रोन्यूट्रिएंट के साथ में हम सल्फर का प्रयोग जरूर करेंगे और एक अच्छी क्वालिटी की जाइम का प्रयोग जरूर करेंगे। डीएपी हम फिर से एक एकड़ में एक बैग के हिसाब से लेंगे। कैल्शियम हम एक एकड़ में पंद्रह किलो के हिसाब से लेंगे। इसके साथ में हमें लेनी होती है माइक्रोन्यूट्रेंट, जो कि हम एक एकड़ में दस केजी के हिसाब से ले लेंगे। साथ में हम मिला लेंगे सल्फर। एकड़ में जो डब्ल्यूडीजी पाउडर वाली सल्फर होती है उसका प्रयोग हम करेंगे और सल्फर को हम एकड़ में दो केजी प्रयोग में लाएंगे, डब्ल्यूडीजी जो सल्फर होता है उसको। और अगर बेंटोनाइट सल्फर हो तो हम पाँच से दस केजी तक ले सकते हैं। ये हम डाल करके और उस पर मिट्टी चढ़वा देंगे। पानी का खासा ख्याल रखेंगे, जब भी लगे कि खेत में नमी की कमी है तो उसमें पानी ज़रूर देंगे। और इस तरीके से अगर हम बैंगन की खेती करते हैं, समय समय पे छः से सात दिन पे कीटनाशक का खासा प्रबंध करते हैं, तो निश्चित रूप से हम बैंगन की फसल से बहुत बढ़िया इनकम जनरेट कर पाएंगे। वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक जरूर करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।